जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर प्रोग्राम में एक बार आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार, इसी उद्देश्य के साथ और इसी भावना के साथ, इसी जोश के साथ आप अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। तो आइए जो है आज हम सबसे पहले एक शुभ विचार पे चर्चा करें, देन उसके बाद हम सत्र प्रारंभ करेंगे। लेकिन उससे पहले जो बच्चा पहली बार इस सत्र को देख रहा है उससे निवेदन करना चाहूँगा कि वो चैनल को सब्सक्राइब करे, देन बेल आइकॉन दबाए ताकि जो है उसको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। क्लियर है? तो आइए सबसे पहले एक शुभ विचार पे चर्चा करते हैं, एक महान व्यक्ति के अनुभव पे चर्चा करते हैं। तो शहीद आजम भगत सिंह क्या कहते हैं, उनका अनुभव क्या है, तो इसे हम समझते हुए जो है अपना सत्र प्रारंभ करेंगे। तो किसी भी इंसान को मारना आसान है परंतु उसके विचार को नहीं। बिल्कुल बात सही है साथियों, इसका उदाहरण भी लेंगे। आगे बोलते हैं कि महान साम्राज्य टूट जाते हैं, तबाह हो जाते हैं, जबकि उनके विचार बच जाते हैं। बिल्कुल सौ प्रतिशत दम है इसमें आपका इनके विचारों पे। तो सबसे पहली बात तो ये समझे कि शहीद आजम जो भगत सिंह जी हैं उनके बारे में क्या ही बखान करूं, वो तो मतलब उनके विचार क्या, वही खुद जो है हमारे मन में जो है वास करते हैं। लेकिन अगर देखें ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में तो हम प्राचीन भारत के इतिहास में पढ़ते हैं मगध साम्राज्य, और मगध साम्राज्य में साथियों हम पढ़ते हैं क्या आपका मौर्य वंश। मौर्य वंश के शासक चंद्रगुप्त मौर्य रहे, लेकिन आगे अगर उन्हें समझदारी किसी ने प्रदान की, उन्होंने शिक्षा किसी किसी अगर उनको किसी ने शिक्षा दी तो वो कौन थे आपके हमारे आदरणीय सम्माननीय, जिनको जाना जाता है विष्णुगुप्त के नाम से, जिनको जाना जाता है आपका कौटिल्य के नाम से, जिन्हें जाना जाता है आपका गुनी गुनीपुत्र के नाम से, चाणक्य के नाम से। तो उन्होंने जो है शिक्षा प्रदान की और आज भी उनकी शिक्षा, उनके विचार, उनका जो उद्देश्य है वो हम क्या करते हैं उसको अपने जीवन में उतार के आपका प्रयोग में लाते हैं, और नहीं लाते हैं तो एक बार ज़रूर उनके बारे में पढ़िएगा। आशा करता हूँ मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए हम अपना सत्र प्रारंभ करते हैं। तो छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर कोर्स के बारे में मैंने बताया था कि, और साथ में ये भी बताया था कि छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर भर्ती पांच चरणों में होने वाली है, जो कि आपका मेजरमेंट वाला पोर्शन कंप्लीट हो गया है। और याद रखिएगा साथियों, जो Competition Community आप लोगों के लिए लेके आया है, 25 जुलाई से 25 अगस्त तक के का जो सेगमेंट है उसे बेहतर तरीके से कंप्लीट करना है, क्योंकि अपनी तैयारी आपको बेहतर से बेहतरीन बनानी है। और क्वेश्चंस जितने भी आप लोगों को कराए जा रहे हैं, साथ में जो है आपका डिटेलिंग प्रोवाइड कराई जा रही है, तो ये सारी चीज़ें प्रीवियस ईयर में पूछे गए सारे कंसेप्ट्स हैं। क्लियर है? आशा करता हूं मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। तो सभी विषयों को 90 से 100 वीडियो के माध्यम से आप प्राप्त करेंगे। तो ऐसी अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें प्रीलिम्स के एग्जाम के आने से पहले तक के। क्लियर? और बिल्कुल आप अपने उद्देश्य की प्राप्ति करेंगे। आगे बढ़ते हैं ये। तो साथियों, जैसा कि मैं पढ़ा रहा हूं आप लोग को भारतीय भूगोल, और भारतीय भूगोल में आज हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, घूमेंगे। घूमने के बाद जो है हमें कुछ विशेष जगह प्राप्त होगी। उसके बाद जो है हम क्या करेंगे, उस विशेष जगह की प्राप्ति के पश्चात बेहतर तरीके से अपना व्यापार करेंगे। मतलब कि परिवहन, याद रखिएगा साथियों, यहाँ राजमार्ग लिखाया है, क्षमा चाहूंगा इसके लिए, राजमार्ग के बारे में चर्चा होगी, लेकिन परिवहन के बारे में पढ़ेंगे, खनिज के बारे में पढ़ेंगे। विशेष जगह प्राप्त हुई से आशय वही था कि विशेष जगह मिल जाएगी जहां से खनिज मिलेंगे, और खनिज जैसे प्राप्त होगा वैसे ही आपका क्या होगा, उद्योग के बारे में सोचा जाता है। तो ये सारी चीजें आज कवर करेंगे हम इस सेशन में। क्लियर? तो आइए हम अपना सत्र प्रारंभ करते हैं। ये ब्लैंक महोदय है, क्लियर? ठीक। आओ साथियों प्रश्न करें। तो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? आंसर लगाओ, मैं बताऊंगा। देखो भाई, भारत में अगर कहा जाए राष्ट्रीय राजमार्गों का अगर फैलाव देखा जाए तो लगभग डेढ़ लाख से भी ज्यादा क्षेत्र जो है, मतलब किलोमीटर का क्षेत्र जो है आपका, वो भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग आता है उसमें। क्लियर? भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग डेढ़ लाख से अधिक जो है आपका किलोमीटर में फैला हुआ है। ठीक है, जाल है पूरा ये। उसमें अगर कहेगा प्रश्न कि सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है, तो याद रखिएगा साथियों आपका नेशनल हाईवे 44। कौन सा है आपका? नेशनल हाईवे 44। क्लियर है? याद रहेगा क्या है। जैसे मैं पूछूं क्या है तो तुरंत रिपीट करा करिए ताकि याद होते जाए एक स्मार्ट स्टडी फॉर्मेट में। क्लियर? तो नेशनल हाईवे 44 भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। क्लियर? आगे बढ़े। अब देखो महोदय, भारतमाला परियोजना। भारतमाला परियोजना क्या है? केंद्र सरकार द्वारा आयोजित एक ऐसी योजना जिसमें सभी योजनाओं का जो कार्य नहीं हुआ है और जो चल रहा है उसमें बेहतर क्रियान्वयन करना ही आपका कार्य किसमें है, भारतमाला परियोजना के अंतर्गत आता है। मतलब याद रखिएगा, ये राष्ट्रीय राजमार्गों से संबंधित परियोजना है जो कि केंद्र सरकार द्वारा लाया गया है। अब मैं आप लोगों के लिए एक प्रश्न बताता हूँ। बहुत सारे बच्चे जो है बहुत ही आपका बेहतर तरीके से कमेंट बॉक्स पे आंसर देते हैं। तो भारत के वर्तमान के रेल मंत्री कौन है, आप लोग को कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि मंत्रिमंडल से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, याद रखिएगा साथियों। तो सारा मंत्रिमंडल जो है आप लोगों को देखने को मिलेगा और हमारी मैगजीन भी आने वाली है अभी 20 पेज की, उसमें आपका मंत्रिमंडल से संबंधित सारी जानकारियाँ आप लोगों को मिलेगी, है ना। तो ये तैयार हो रहा है अभी वैसे मैगजीन, तो आपका याद रखें कि आपको याद रखना है भारत माला परियोजना क्या है, तो आपका राजमार्गों से संबंधित है और राजमार्गों के विकास के लिए है, ठीक है। किसके लिए है? राजमार्गों के विकास के लिए। क्लियर है? आगे बढ़े, आइए। प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना संबंधित है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट। क्या बोले? प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना, पीएमबीजेपी। क्लियर? अब तो याद हो जाएगा। तो प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना संबंधित है जितने भी राष्ट्रीय गलियारे हैं, मतलब जितने भी भारत के राजमार्ग के गलियारे हैं। अब गलियारे नहीं समझ में आया तो मैं बताता हूं क्या गलियारे हैं। आओ भाई एक ब्लैंक पेज ले लेते हैं, ठीक। नक्शे महोदय को तैयार कर लिया जाए इसमें, ठीक है। कुछ ज़्यादा बड़ा बन जाएगा, छोटा बन जाएगा तो क्षमा चाहूँगा जी, है ना। यहाँ से फोकस मेरा थोड़ा सा कमज़ोर रहता है। क्लियर? अब देखो साथियों, भारत के नक्शे में याद रखना है कि यहाँ है जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू कश्मीर से लेकर आपका तमिलनाडु स्थित कन्याकुमारी में आपका हमारा उत्तर दक्षिण गलियारा है। कौन सा गलियारा है? उत्तर दक्षिण गलियारा। और यही गलियारा जो है आपका क्या कहलाता है? आपका नॉर्थ साउथ कॉरिडोर। क्लियर? यही गलियारे के विकास के बारे में हम चर्चा करेंगे। उसके बाद गुजरात मिलेगा यहाँ, गुजरात से लेकर असम के सिलचर तक के आपका गुजरात के पोरबंदर से असम के सिलचर तक के एक गलियारा है जो कि राष्ट्रीय राजमार्ग के अंतर्गत आता है। ये जो है आपका क्या हो जाएगा, यहाँ महोदय ईस्ट हो गए और यहाँ क्या हो जाएंगे वेस्ट, मतलब कि पूर्व पश्चिमी गलियारा या पश्चिम पूर्व गलियारा कहलाएगा पोरबंदर से लेकर असम के सिलचर तक के। अब अगला स्वर्णिम चतुर्भुज नजर आएगा, यहाँ आपके मिलेंगे दिल्ली, हमारे भारतीय भारत की राजधानी नई दिल्ली, है ना। तो यहाँ से आपका मुंबई महाराष्ट्र, उसके पश्चात जो है आपका चेन्नई जो कि तमिलनाडु में स्थित है, कलकत्ता पश्चिम बंगाल और ये वापस दिल्ली। तो ये है जो है आपका स्वर्णिम चतुर्भुज। और इन्हीं गलियारों के पर्यटन स्थलों के विकास और अन्य योजनाएं भी हैं। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर फलाना योजना ढिकाना योजना इसमें है, लेकिन याद रखेंगे कि प्रश्न सीधा सीधा पूछ देगा आपका पर्यटन स्थल को बढ़ावा देने के लिए कौन सी योजना बनाई गई है भारत सरकार द्वारा? तो प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना, जिसे कि पर्यटन स्थल को आर्थिक दृष्टिकोण से उनका विकास करने के लिए बनाया गया है। क्लियर? तो प्रधानमंत्री मंत्री भारत जोड़ो परियोजना किससे संबंधित है? तो राजमार्गों के विकास के लिए ये सीधा सीधा प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, आगे बढ़े, आइए। ये तो हो गया भाई, समझ में आया ना कि नॉर्थ साउथ कॉरिडोर और आपका ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर और स्वर्णिम चतुर्भुज। क्लियर? अगला है, ये भी पूछ बैठेगा अगर कि स्वर्णिम चतुर्भुज किन किन आपके राज्यों से गुजरता है, है ना, तो यहाँ से भी याद होना चाहिए। उसके बाद जो है आपका याद होना चाहिए वो सारी चीजें। अब देखो, जवाहर सुरंग कहाँ से गुजरती है? तो महोदय याद रखिएगा, जवाहर सुरंग जो है वो आपका बनिहाल दर्रे से गुजरती है। तो आइए, दर्रा भी आप लोगों को याद होना अनिवार्य है, तो कुछ दर्रे याद जरूर करें ताकि आपसे अगर प्रश्न पूछा दर्रा से संबंधित, दर्रा मतलब पास होता है एक स्थान से दूसरी जगह स्थान को जोड़ने वाली जगह जो कि आपको दर्रा कहलाती है, तो आपका क्या होगा आपका, वो तो रोड भी कहलाती है बोलेंगे सर, लेकिन जो है प्राकृतिक रूप से बना हुआ क्षेत्र कहा जा सकता है उसे, लेकिन याद रखिएगा दर्रा से प्रश्न पूछा जाता है तो ज़्यादा कंसेप्ट में नहीं जाएंगे हम, हम यहाँ जाएंगे आपका याद करने के उद्देश्य से, से किस राज्य में कौन सा दर्रा स्थित है, सीधा सीधा उठा के प्रश्न पूछ देता है। अभी नाथुला दर्रा जो है पैटर्न चल रहा था व्यापम में कि नाथुला दर्रा कहाँ स्थित है, जो कि सिक्किम में है, वहाँ से हमेशा प्रश्न पूछा जाता है। क्लियर? तो आए भाई एक नक्शा फिर से बना ले, और नक्शा इसीलिए प्रीफर करता हूँ मैं कि नक्शे से सारी चीज़ें जो है याद करना अनिवार्य है। क्लियर है? देखो भाई, ये दिखेगा आपका जम्मू कश्मीर और लद्दाख के पीओके हो गया, अक्साई चीन हो गया, ये जम्मू कश्मीर वाला क्षेत्र। तो काराकोरम दर्रा याद रखना है लद्दाख में, ठीक है। काराकोरम दर्रा क्या याद बताया मैंने, काराकोरम, ठीक है। उसके बाद याद रखना है आपका जोजिल, बुर्जिल और पीर पंजाल, क्या याद रखना है, यहाँ याद रख सकते हैं इस प्रकार से, क्या हो जाएगा, जोजिल, बुर्जिल और पीर पंजाल, ठीक है, पीर पंजाल दर्रा। तो इतने दर्रे हमें जम्मू कश्मीर से याद होना अनिवार्य है। उसके बाद आ जाओ आपका हिमाचल प्रदेश वाले क्षेत्र में, तो याद रखना है यहाँ आपका कौन कौन सा, शिपकिला दर्रा, जगह कम है भाई, ठीक है, तो याद करते जाना, ठीक है। कौन सा आपका शिपकिला दर्रा, दर्रा है ना, बड़ा लाचरा दर्रा, ठीक है, और आपका क्या है यहाँ शिपकिला, बड़ा लाचरा और रोहतांग दर्रा, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखते हैं शिपकिला, बड़ा लाचला और रोहतांग दर्रा। क्लियर। देन उसके बाद क्या याद रखना है, ये उत्तराखंड वाला क्षेत्र मिलेगा। उत्तराखंड में याद रखना है आपका माना, माना, फिर उसके बाद आपका नीति और आपका लिपुलेख। माना, नीति, लिपुलेख कहाँ है आपका, उत्तराखंड में स्थित है। देन उसके बाद आपको सिक्किम जाएंगे तो यहाँ बताया था मैंने आपको, जगह कम है महोदय, मैं यहाँ बता दे रहा हूँ, याद भी कर लीजिएगा, मेंशन भी कर लीजिएगा आपका नाथुला और जेलेपला, ठीक है, कौन सा, नाथुला और आपका जेलेपला दर्रा कहाँ है, सिक्किम में है, ठीक है, कहाँ है आपका, सिक्किम में है। अब आते हैं अरुणाचल प्रदेश, यहाँ लिख दे रहा हूँ मैं इसकी जगह पे, ठीक है, यहाँ याद रखना अरुणाचल प्रदेश वाला क्षेत्र है, यहाँ याद रख लेना कौन कौन सा आपका, बोमडीला, दीफू दर्रा, ठीक है, दीफू दर्रा, बोमडीला, दीफू दर्रा और आपका यांग याप, क्या याद रखना है, यांग याप, ठीक है, तो ये याद होना जरूरी है, यांग याप दर्रा। फिर उसके बाद मणिपुर में जाओगे तो तुजू दर्रा मिलेगा, यहाँ मिलेगा आपको तुजू, ठीक है, सारी चीज़ें नोट करते जाओ, पेन कॉपी लेके बैठो, तो तुजू दर्रा हो गया। देन उसके बाद महाराष्ट्र में मिलेगा आपको, क्या मिलेगा महाराष्ट्र में, तो थाल घाट और भोर घाट, ठीक है, क्या याद रखना है, थाल याद रखो और भोर याद रखो, ठीक है, थाल घाट और भोर घाट आपका दर्रा। फिर उसके बाद केरल में याद रखना है एक पाल घाट दर्रा, पाल घाट दर्रा, तो इसे याद रखना हमारे लिए अनिवार्य है। इतने दर्रों से प्रश्न आप लोग को सीधा सीधा देखने को मिलेगा, इस वीडियो को थोड़ा रिवाइंड करके भी देखिएगा। आगे बढ़े, आइए। विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म स्थित है, याद रखिएगा साथियों, गोरखपुर रेलवे स्टेशन विश्व का सबसे आपका लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। बड़ी लाइन की दो पटरियों के बीच, अब जो है हम रेलवे पहुंच रहे हैं तो रेलवे से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसे भी याद रखना अनिवार्य है, ठीक है, सफिशिएंट सेगमेंट है, यहीं से प्रश्न देखने को मिलेगा। बड़ी लाइन की दो पटरियों के बीच की दूरी क्या होती है, बड़ी लाइन जानते हैं, बड़ी लाइन से तात्पर्य जिस ट्रेन में अभी सफर कर रहे हैं, लेकिन कोरोना से इतने प्रभावित है अभी, अभी भी जो है टाइमिंग अप एंड डाउन होते रहता है, ठीक है, जो रेलवे में आना जाना करता होगा वो महोदय इस पीड़ा को समझता होगा, ठीक है। तो आइए देखें साथियों कि साढ़े पाँच फीट का जो है होता है इनका डिस्टेंस होता है। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है, ये जोन याद होना चाहिए, सबसे नवीनतम जोन है जो हमारा अट्ठारहवां जोन, वैसे रेलवे के सत्रह जोन है, अट्ठारहवां जोन है हमारा कौन सा आपका विशाखापट्टनम जोन, ठीक है, जिसे कि आपका दक्षिणीय तटीय आपका जोन बनाया गया है, ठीक है ना, सबसे नवीनतम। तो अब ये क्यों, कहाँ से नक्शा आ गया, एकदम कंफ्यूजन सा हो गया। देखो साथियों, बात ऐसी है कि हम नक्शे का अध्ययन कैसे करते हैं, देखो समझना है यहाँ, है ना। नक्शे का अध्ययन जो है हम इस प्रकार से करते हैं, शुरू से कराते हुए आ रहा हूँ। नॉर्थ हो गया, साउथ हो गया, ईस्ट हो गया और आपका वेस्ट हो गया, मतलब उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, ठीक है। अब इस से हम क्या करते हैं, आपका नक्शे का अध्ययन करते हैं। तो उसी प्रकार हमने ये देखा होगा कि भारत के दक्षिणी पूर्व वाला क्षेत्र जो है खनिजों से विस्तारित है, अभी बताऊंगा आप लोग को। तो दक्षिण पूर्व किसको बोलेंगे, तो ये हो गया पूर्व और ये हो गया दक्षिण, तो दक्षिण पूर्व वाला क्षेत्र ये होगा, ठीक है, ये वाला क्षेत्र दक्षिण पूर्व कहलाएगा। तो वैसे ही सेगमेंट में आपको यहाँ नक्शा बना दिया गया है, जिससे सारा जितना भी हेडक्वार्टर या जोन है जो, वो आप लोगों को याद करने में आसानी होगी। तो इस नक्शे का स्क्रीनशॉट ज़रूर लें और इसे याद कैसे करें आइए मैं समझाता हूँ। जैसे कि बोलेगा कि मध्य रेलवे का ऑफिस कहाँ है, या सेंट्रल रेलवे कहेगा, ठीक है, सेंट्रल रेलवे का आपका, सॉरी मध्य रेलवे नहीं, सेंट्रल रेलवे का आपका ऑफिस कहाँ है, तो मुंबई वीटी, ठीक है। लेकिन उसी कह देगा कि पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, मतलब कि आपका सॉरी आपका वेस्ट जोन कहाँ है, या वेस्ट मतलब आपका रेलवे जोन कौन सा है, तो वेस्ट रेलवे जोन है आपका मुंबई, सीजी नहीं छत्तीसगढ़ नहीं है ना, चर्च गेट होगा वो, क्लियर। सीजी मत बोल देना सर, मुंबई छत्तीसगढ़ दोनों थोड़ी ना है, नहीं भैया, ये जो है आपका मुंबई सीजी मतलब चर्च गेट, क्लियर। तो ऐसे ही इसे विभाजित किया। अगर कह देगा उत्तर उत्तर रेलवे आपका जोन का मुख्यालय कहाँ है, तो आपका दिल्ली में है, और उत्तर मध्य बोल देगा तो इलाहाबाद में है। तो ऐसे ही इसे नक्शा बना के बेहतर तरीके से याद करिए, आपको याद होते जाएगा। एक बार फिर से बता देता हूँ कि अगर पूछ देगा कि पूर्वी पूर्वी मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो उत्तर प्रदेश में आपका हाजीपुर में। तो इस प्रकार से इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इससे याद करना है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, आइए। भारत में प्रथम बार रेल कब चली, तो याद रखिएगा कि एक बहुत ही क्रूर आपके आ, मतलब प्रतिनिधित्व करता थे भारत के, जिनका नाम था लॉर्ड डलहौजी। और लॉर्ड डलहौजी के समय में हुआ था आपका भारत में सबसे पहला ट्रेन चला था मुंबई से थाने, जो कि आपका कोंकण कोंकण तट में स्थित है, ठीक है। आगे बढ़े, भारत में सबसे पहले रेल मार्ग तैयार हुआ, कब तैयार हुआ, तो आपका अट्ठारह सौ, कब हुआ आपका अट्ठारह सौ तिरपन में, क्लियर है, अट्ठारह सौ तिरपन में रेल मार्ग तैयार हुआ, क्लियर है। आगे बढ़े, आइए। अगला है भारत की पहली रेलवे लाइन किन स्थानों के बीच कब बनी, तो याद रखिएगा आपका मुंबई से थाने अट्ठारह सौ तिरपन में, मुंबई से पूना लिख रहा था भाई क्षमा चाहूंगा, मुंबई से थाने चली आपका लॉर्ड डलहौजी के समय में। तो ये प्रश्न हमेशा देखने को मिलता है, क्लियर। आगे बढ़े, आइए। दक्षिण पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कौन सा है, बताओ भाई। दक्षिण पूर्वी मतलब कि आपका, आइए कंसेप्ट से बताएं, तो ये रहे महोदय दक्षिण और ये रहे पूर्वी, तो कौन सा होगा, कलकत्ता होगा, बिलासपुर क्या होगा, दक्षिण पूर्व मध्य, क्या होगा, दक्षिण पूर्व मध्य बिलासपुर। दक्षिण पूर्वी का मुख्यालय क्या होगा आपका, कोलकाता, क्लियर है। दक्षिण पूर्वी रेलवे जोन का मुख्यालय कौन सा होगा आपका, कोलकाता होगा, क्लियर है। आगे बढ़े, आइए। उत्तर मध्य रेलवे जोन मतलब उत्तर और मध्य रेलवे जोन कौन सा है आपका, तो इलाहाबाद है, देख लीजिएगा आप एक बार, क्लियर। तो एक बार मैप दिमाग में सेट हो जाएगा तो सारी चीजें याद आने लगेगी, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, आइए।
साल की लकड़ी का उपयोग अधिकतर किस उद्योग में होता है? तो याद रखिएगा साथियों, साल वन का उपयोग, साल वन के वृक्ष का उपयोग जो है आपका किया जाता है रेलवे के जो है आपका जितने भी फर्नीचर्स होते हैं ना, मतलब ट्रेन में जितने भी लगे रहते हैं सारी चीज़ें, तो वो सब बनाने के लिए आपका उपयोग किया जाता है। रेलवे स्लीपर बनाने के लिए उपयोग किया जाता है किसका? आपका सालवन की लकड़ी का, ठीक है, जो बहुत मजबूत होती है और आप बैठ के गए होंगे तो आप अनुभव भी किए होंगे, और नहीं गए होंगे तो एक बार बैठ के देखिएगा, अभी नहीं, अभी पढ़ाई करना है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। ये अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य ऐसा पहला राज्य बना जहां पीपीपी मॉडल पर रेल ट्रैक बनाया जा रहा है? तो पीपीपी मॉडल क्या होता है भाइयों साथियों? तो आपका पीपी मॉडल, पीपीपी मॉडल जो होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, मतलब कि निजी कंपनी और सरकारी कंपनी ये दूसरे एक दूसरे के साथ मेल मिलाप करके आपका किसी भी उद्देश्य को, जो कि राष्ट्रीय उद्देश्य है, जैसे कि आपका कौन कौन सा क्षेत्र हो सकता है, इरिगेशन वाला हो सकता है आपका, और आपका रेलवे हो सकता है, साथ में आपका राज्य मार्ग से संबंधित हो सकता है, इसे जो है पूर्ण करे और आधुनिकता का विकास हो सके किसी भी देश का, मतलब भारत देश का। तो इसके लिए पीपीपी मॉडल पे सबसे पहला कौन से राज्य में स्टार्ट हुआ आपका, क्या मतलब रेल ट्रैक है ना, क्या रेल ट्रैक सबसे पहला स्टार्ट हुआ था? तो याद रखिएगा गुजरात में हुआ था सबसे पहला। क्लियर है? गुजरात में सबसे पहला पीपीपी मॉडल का आपका रेलवे ट्रैक बनना स्टार्ट हुआ। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। ये भारत में निम्न राज्यों में कौन से रेल सेवा से वंचित है? तो त्रिपुरा में भी है, मिजोरम में भी है, मेघालय में भी है, सॉरी, अरुणाचल प्रदेश में भी है, मिजोरम में भी है। तो ये सभी में जो है रेल है। ये प्रश्न पिछला पिछला जो परीक्षा में पूछा गया है, लेकिन याद रखिएगा सिक्किम साथियों, कौन सा आपका सिक्किम जो है, यहाँ आपका रेलवे अभी नहीं पहुंच पाया है, मतलब रेल से वंचित है वो, ठीक है, रेल सेवा से वंचित है। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। निम्नलिखित में से देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग कौन सा है? तो याद रखिएगा इलाहाबाद से हल्दिया वाला जो क्षेत्र है, जिसे कि राष्ट्रीय जलमार्ग क्रमांक एक कहा जाता है, इलाहाबाद से हल्दिया, ये देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग है। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक ओडिशा तट पर अवस्थित है? ठीक है भाई, देख लें। पारादीप, कौन सा आपका? पारादीप जो है वो कहाँ है आपका? उड़ीसा तट का बंदरगाह है। तो याद रखेंगे, आगे बहुत सारे बंदरगाह से प्रश्न संबंधित प्रश्न मिलेगा आपको। कौन सा कथन सही है? देखो हल्दिया उड़ीसा में है, ये तो हो ही नहीं सकता। हल्दिया जो है वो पश्चिम बंगाल में है, ठीक है। हल्दिया पिछली बार मैं ऑप्शन दिया था, तो हल्दिया जो है वो कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। पारादीप कहाँ है? तो पारादीप अभी बताया हूँ ये उड़ीसा में है, तो ये भी गलत होगा।
कांडला गुजरात में है, ये सही होगा, तो आंसर होगा इसका कांडला। ठीक है, अगला क्या है? मुर्मुगांव, मतलब कि आप मुर्मुगांव मतलब आपका ये है गोवा में। कहाँ है? गोवा में है। ठीक है, कहाँ है? गोवा में है मुर्मुगांव आपका बंदरगाह। तो इस प्रकार से प्रश्न भी हमें याद रखना है। क्लियर। मुर्मुगांव पत्तन स्थित है, अभी बताया कहाँ है, गोवा में स्थित है। क्लियर, सारी चीजें रिवाइज हो रही है, बेहतर तरीके से याद करते जाइएगा। क्लियर, आगे बढ़े। तो प्रश्न का पूछने का तरीका अलग अलग है, ठीक है, लेकिन अधिकतर कहाँ से, वहीं से प्रश्न उठाता है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। ठीक है भाई, बना लेते हैं सूची दो, सूची एक को आपका सूची दो से सुमेलित कीजिए। क्या है? समुद्री बंदरगाह और राज्य। ठीक है, एन्नोर बंदरगाह मेरे को मालूम है कि ये तमिलनाडु में स्थित है, तो ये हो जाएगा बी का वन। ठीक है, एल एफ पी, एल एफ पी तो केरल में है भाई। ठीक है, तो ए, ए का तीन दिख रहा है कहाँ कहाँ, यहाँ दिख गया और यहाँ दिख गया, और मैं जो है बी का वन लिया हूँ, मतलब ये वाला ऑप्शन सही होगा। इस प्रकार से आप बना सकते हैं। ये जो एन्नोर बंदरगाह दिख रहा है ना साथियों, ये निगम आधारित सबसे पहला बंदरगाह भारत का कहा जाता है, मतलब कि सबसे पहला प्राइवेट बंदरगाह अगर किसे कहा जाएगा तो आपका एन्नोर बंदरगाह। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। आइए, भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में कौन सा एक खुला सागरीय बंदरगाह है? मतलब कि आपका तट से थोड़ा दूर में जाके लंगर फेंका जाता है, उसे ही क्या कहा जाता है आपका खुला सागरीय बंदरगाह, मतलब कि उसका क्षेत्र काफी दूर तक के रहता है और आपका वो है चेन्नई। क्या है? चेन्नई। क्लियर है, आगे बढ़े। आइए, जादूगुड़ा अब उद्योग से संबंधित आ रहा है भाई, देखो खनिज से संबंधित या उद्योग से संबंधित भी आएगा। जादूगुड़ा प्रसिद्ध है, तो जादूगुड़ा याद रखना है, दस बार प्रश्न पूछ चुका है, यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है जादूगुड़ा। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। आइए, खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? बार बार प्रश्न पूछे जाने वाले ये प्रश्न हैं, ये अधिकतर देखने को मिलेंगे क्योंकि पिछली बार का जो एसआई का एग्जाम का जो प्रीलिम्स का पोर्शन था उसमें अधिकतर क्वेश्चन रिपीटेड थे, प्लस ये था कि इसको आप लोगों के लिए एडवांस कर दिया गया, टेंशन नहीं लेना है। ठीक, तो आपका क्या है, खेतड़ी किस लिए प्रसिद्ध है? तो खेतड़ी है आपका तांबे के लिए। क्लियर, आगे बढ़े। कहाँ है खेतड़ी? राजस्थान में। देखो भाई यहाँ देखो खेतड़ी दिखेगा, झुंझुनू, अलवर, ये सब तांबे के लिए प्रसिद्ध है, तांबा से संबंधित क्षेत्र। हजारीबाग बिहार में, सिंहभूमि बिहार हो गया आपका, बालाघाट मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र, चंद्रपुर महाराष्ट्र वाला, उदयपुर भीलवाड़ा भी नहीं भूलना है ना, ये भी जो है आपका तांबा संबंधित प्रश्न है, मतलब आपका जगह है। ठीक है, चित्रदुर्ग वाला क्षेत्र और हासन वाला क्षेत्र कर्नाटक में है, कुरनूल, गुंटूर सोने के लिए प्रसिद्ध, प्रसिद्ध आपका कोलार गोल्ड फील्ड है ना, इसका मूवी भी आया है ना के जी एफ। ठीक है, तो याद रखना है, भूलोगे नहीं मूवी का नाम बताऊंगा तो। आगे बढ़े, आइए, निम्नलिखित <coughs> सॉरी में से कौन सा शैल समूह भारत में धात्विक खनिजों का प्रमुख स्रोत है?
धात्विक खनिजों का प्रमुख स्रोत कौन सा है भाई? आपका धारवाड़ शैल समूह, ठीक है। धारवाड़ समूह से आपका बहुत सारे प्रकार के धातु प्राप्त होते हैं, मिनरल्स प्राप्त होते हैं वहाँ से। जैसे कि अगर लौह अयस्क भी मिलता है ना तो उसके भी प्रकार होते हैं, ठीक है। मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, सीडराइट, लिमोनाइट, ऐसे प्रकार के जो है आपके इसमें विविधताएं पाई जाती है। क्लियर? देखो कितने बार पूछा गया है प्रश्न है। आगे बढ़े, आइए। भारत के निम्न में से किस भाग में खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार हैं? तो याद रखिएगा साथियों, भारत का जो दक्षिणी पूर्वी वाला क्षेत्र है ना, आओ नक्शे बना नक्शा बना लें आपका, यहीं बना के तैयार कर लेते हैं। ये हमारे नक्शे महोदय जल्दी से बन के तैयार हो जाएंगे। ये त्रिपुरा और मिजोरम ये बना दिए, बांग्लादेश से इधर वाला क्षेत्र, ये गुजरात तैयार हो गया और ये हो गया। और ये जो है आपका क्षेत्र दक्षिण पूर्वी क्षेत्र जो है आपका सबसे ज़्यादा खनिजों के लिए जो है प्रसिद्ध है। और कौन से खनिज? तो आपका खनिज संसाधनों से संबंधित है, ठीक है। आगे बढ़े, आइए। निम्नलिखित भारतीय राज्य में लौह अयस्क उपलब्ध नहीं है। कौन कौन से राज्य में देख लो भाई, बिहार में तो है, मध्य प्रदेश में भी है, उड़ीसा में भी है, पंजाब में नहीं है भाई। पंजाब वाले क्षेत्र जो है वो आपका लौह अयस्क नहीं मिलेगा वहाँ, ठीक है। पंजाब में लौह अयस्क का क्षेत्र नहीं है। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। देखो खनिज संसाधन में अग्रणी राज्य 2022-23 का ये आपका डाटा है, इसे याद रखना जरूरी है। जैसे कोयला कौन सा फर्स्ट नंबर में है? झारखंड। सोना कर्नाटक, हीरा मध्य प्रदेश, अभ्रक आंध्र प्रदेश, जस्ता राजस्थान। अभी रिसेंट पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। Tungsten Rajasthan, manganese Orissa, tin Chhattisgarh, hundred percent रहता है, यहाँ से देखने को मिलता ही है। लोहा कर्नाटक और छत्तीसगढ़ वाला क्षेत्र, तो ये याद रखना है, ठीक है। यूरेनियम जादूगुड़ा झारखंड, ठीक है, तो इसे याद रखना अनिवार्य है हमारे लिए, ठीक। अब ये विभिन्न प्रकार की संबंधित जो है आपके क्रांतियां हैं, ठीक है, तो इसे याद रखना। हरित क्रांति क्या है भाई? खाद्य उत्पादन के लिए हरित क्रांति, ठीक है। सुनहरी क्रांति क्या है? आपका फल और सब्जी से संबंधित है ना। उसके बाद क्या है? श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन, भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन, साथ में गैर परंपरागत ऊर्जा, नीली क्रांति क्या है? मत्स्य पालन। तो ये याद रखेंगे आप लोगों के लिए अनिवार्य है, यहाँ से प्रश्न देखने को मिलता है। क्लियर? आगे बढ़े महोदय। इंग्लिश मीडियम वाले इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और बेहतर तरीके से याद रख सकते हैं। ग्रीन रेवोल्यूशन कौन सा है? फूड प्रोडक्शन के लिए है। तो ये सारा कंटेंट आप लोगों के लिए बनाया गया है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, थोड़ा समय लीजिए और जो है इसे बेहतर तरीके से याद करें। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। बोकारो इस्पात संयंत्र का निर्माण हुआ था, ठीक है, स्टील सिटी बोकारो, ठीक, स्टील सिटी बोकारो का आपका सहयोग हुआ था इसके साथ, रूस के साथ सहयोग हुआ था, ठीक है, रूस के साथ सहयोग के साथ ये जो है आपका बोकारो इस्पात संयंत्र का निर्माण किया गया था। क्लियर है? आगे बढ़े, आइए। कौन सी कंपनी एल्यूमिनियम नहीं बनाती?
तो ये होगा टेलको होगा ना, T E L C O, ठीक है, टेलको मतलब टाटा इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव कंपनी इसका नाम है, जिसे अभी टाटा मोटर्स के नाम से जाना जाता है। तो ये ही नहीं बनाती भाई, ये टाटा मोटर्स तो वो बनाता है ना आपका गाड़ी वगैरह, मतलब आपका जितने भी ऑटोमोबाइल्स क्षेत्र में ये प्रसिद्ध है। तो टेलको नहीं होगा इसका आंसर, एल्यूमिनियम कहाँ बनाया गया, ठीक है, तो यही आंसर होगा, पहले ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद बालको है, नालको है, हिंडाल्को है, ये सब सारी कंपनियां जो है एल्यूमिनियम का निर्माण करती है। अब आप लोग को मिनी रत्न और नवरत्न कंपनी के बारे में बताऊंगा, चिंता मत करो, रिसेंट डाटा है, क्लियर। आगे बढ़े, निम्नलिखित स्थानों में कहाँ तांबा उद्योग स्थापित है? कहाँ है भाई तांबा उद्योग? खेतड़ी में बताया था ना अभी थोड़ी देर पहले, ठीक है। आगे बढ़े, आइए। निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को मुख्य कच्चा माल के रूप में उपयोग करता है? चूना पत्थर कड़प्पा सैल समूह कौन करता है भाई, बताओ जल्दी। तो आपका सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है आपका, ठीक है, हमारे बलौदा बाजार वाले क्षेत्र में आपका प्रसिद्ध है सीमेंट उद्योग चूना पत्थर से, ठीक है। और डोलोमाइट भी आता है उसके अंतर्गत, जो आपका हिर्री माइंस छत्तीसगढ़ में, ठीक है, बिलासपुर के समीप है। आगे बढ़े, आइए। बिहार में डालमिया नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? बिहार में डालमिया नगर प्रसिद्ध है आपका सीमेंट उद्योग के लिए। सीमेंट उद्योग के लिए डालमिया नगर बिहार का बहुत ही प्रसिद्ध जगह है, ठीक है। आगे बढ़े, देखो साथियों, महारत्न कंपनियों की सूची 2022 की निम्न प्रकार से है, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और सबसे पुरानी और सबसे नई पे जो है गौर जरूर करिएगा। जैसे भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड है ना, तो ये क्या है आपका 1964 में बनी है। तो इस प्रकार से ये क्रम है महारत्न कंपनियां, क्लियर। आगे बढ़े, उसके बाद है आपकी नवरत्न कंपनियां। तो नवरत्न कंपनियों का भी लिस्ट दिया हुआ है, ठीक है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड 1940 में बना था, ठीक है। तो आपका इससे आपका प्रश्न देखने को मिलेगा, तो इसे याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब जो है साथियों, इसके बाद हम जो है जनगणना पे चर्चा करेंगे, जनसंख्या पे चर्चा करेंगे, और उसमें उसके बाद विभेदात्मक रूप से जो है आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो आशा करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको बेहतर तरीके से समझ में आई होगी और इसे एक से दो बार ज़रूर रिवाइज करके देखिएगा ताकि आप लोग का कंसेप्ट और क्लियर हो जाए प्रश्न के परिप्रेक्ष्य से। आशा करता हूँ सारी चीज़ें आप लोगों ने कवर कर ली। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।